परिक्षा नहीं होई लेकिन आज नहीं तो कल होगी ये कोरोना मामारी आज नहीं तो कल जरूर खतम होगी स्कूल कॉलेजिस कभी ना खुलें ऐसा नहीं होगा अब बिहास करते रहोगे तो कोई पस्तावा नहीं होगा कुरोना मामारी के चलते इस समय स्कूल और कॉलेजिस बंद पड़े हैं जिसके चलते विध्यार्तियों में पढ़ाई के प्रती लापड़वाई देखी जा रही है इसी को देखते हुए से मुंबाई के स्कूल में हमारे पुणाडों में लिखी थे एक कहानी सुनाई गई और विध्यार्तियों को इस कहानी के जरिये एक मैसेज दिया गया एक सला दी गई कहानी ये थी कि एक बार भगवान इंदर किसानों से नराज हो गये और उन्होंने गोसणा कर दी कि 12 साल तक बारिस नहीं होगी आप फसलों को नहीं उगा पाएंगे भगवान इंदर से किसानों ने विनमरता पूर्बग विंती की किसानों की विंती को देखतु है इंदरे ने बड़ी चलाकी से बारिस ना होने का सारस रेह भगवान सिप की उ नुरोत कर चुके थे जब किसान भगवान सिप के पास बारिस के लिए बिंती करने के लिए गए तो उन्होंने भी कह दिया कि बारिस तभी होगी जब मैं 12 साल बाद अपना डमरू बजाऊंगा निरास होकर बापस लोटते किसानों ने 12 साल तक इंतजार करने का फैसला किया लेकिन उनमेंसे एक किसान बापस लोटकर नियमित रूप से अपना काम कर रहा था, खेती कर रहा था यहां तक ये बीज भी बो रहा था, अन्न किसानों ने ये देखकर उस किसान का मजाक उड़ाना चालू कर दिया, कुछ किसानों ने उस से पूछा भी कि आप अपना समय और उड़जा क्यों बरबाद कर रहे हैं जबकि आप जानते हैं कि 12 साल तक बारिस नहीं होने वाली उस किसान ने जवाब दिया कि मुझे पता है कि बारिस के बिना मेरी फसल नहीं आएगी लिकिन मैं ये सब किवल अभ्यास के रूप में कर रहा हूँ 12 साल बाद में फसलों को उगाने और खेतों में काम करने की प्रतिकरिया को भूल जाओंगा सरीर की काम करने की आदत छूट जाएगी और सरीर आलस का सिकार हो जाएगा इसलिए मैं अभ्यास करता रहता हूँ कि जब 12 साल बाद बारिस होगी तो मुझे काम करने में मुश्किल नहीं होगी जब इस किसान की ये बात पारवती जी को पता चली तो उन्होंने भी चिंतित होकर सिप जी से कहा आप भी 12 सालवा डमरू बजाना भूल सकते हैं ये सुनकर भगवान सिप भी चिंतित हो गए इसलिए कहीं वो डमरू बजाना भूलतों नहीं गए इसकी जाच करने की सोची और अपना डमरू उठाकर बजाने की कोसिस करने लगे कोसिस करते हुए जैसी डमरू से अवाज आई वैसी बारिस होने लगी और जो किसान नियमित रूप से अपना काम कर रहा था महामारी भी खतम हो जाएगी इसे गूर नहीं यह सरु म पास जो ग्यान है उसे और बढ़ाएं इस समय का अपनी पढ़ाई के प्रतिला परवाई चोड़ कर अभ्यास करते रहेंगे तो जब काम करने का समय आएगा जब भी परिक्षा देने का समय आएगा तो आप हर चुनोती और अपने हर कोश्चन का जबाब देने के लिए तयार रहेंगे अपना ध्यान रखें और अपनों को खयाल रखें क्योंकि कोरोना भी गया नहीं है घर पर ही रहने की कोसिस करें ताकि आप भी और अन्य भी सुरक्षित रहें और नियमित रूप से अभ्यास करते रहें क्योंकि डमरू कभी भी बस सकता है वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ सेर करना मत भूलेगा और अगर आप एक पैरेंट है तो आप भी अपने बच्चों के साथ इस वीडियो को सेर करना मत भूलेगा